तो कई लोगों का एक कंफ्यूजन रहता है कि हम 110 cc की बाइक ले तो जहां पे आ जाती है पैशन प्रो, लीवो, सीडी ड्रीम 110 और दूसरी भी 110 cc की कई सारी बाइक्स अवेलेबल है, या तो फिर हम चले जाए 125 cc segment की तरफ जहां पे अवेलेबल है super Splendor, Shine, Pulsar, SP 125 etcetera etcetera, जैसे कि ग्लैमर भी एक आ सकती है। यानी कि अगर आप कंफ्यूज्ड है कि आपको 110 cc की बाइक लेनी चाहिए या फिर 125 cc की, तो आप बिल्कुल ही सही जगह पे आए। आज हम कोई स्पेसिफिक बाइक नहीं कंपेयर करने वाले, आज हम इन दोनों बाइक के जो सेगमेंट है ना उससे कंपेयर करके जानने वाले हैं कि सही में 110 cc की बाइक ज्यादा बेटर है या तो फिर 125 cc की। तो चलिए दोस्तों, बिना टाइम वेस्ट किए आज की वीडियो शुरू करते हैं। उससे पहले प्लीज अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो 2 सेकंड निकाल के चैनल सब्सक्राइब करना ना भूले। तो let's get started. तो सबसे पहले मैं आपको एक बात बता दूं, 110 cc है ना, वहां पे आपको कम पावर मिलेगी और ज्यादा माइलेज। तो माइलेज के बारे में आगे मैं कोई बात नहीं करूंगा, इसीलिए आपको पहले ही क्लेरिफाई कर देता हूं। तो 110 cc में छोटा इंजन होने की वजह से वहां पे आपको ज्यादा माइलेज मिलेगी और जो 125 cc segment है वहां पे आपको बड़ा इंजन मिलता है, इसीलिए माइलेज कम रहेगी। ये एक बात आप अपने मन में नोट कर लीजिएगा। और अगर हम बात करें तो यहाँ पे आखिरकार मेन डिफरेंस है क्या, तो भाई साहब कोई भी डिफरेंस यहाँ पे इन दोनों ही सेगमेंट्स की बाइक में नहीं है सिवाय इनके इंजन। यानी कि अगर आप लुक्स के मामले में अगर इन सभी सेगमेंट की बाइक को कंपेयर करेंगे तो आप देख सकते हो लीवो हो गई, पैशन प्रो हो गई, या फिर जो आने वाली जो ड्रीम युगा रहेगी, या फिर जो सीडी ड्रीम 110 है। और अगर हम दूसरी तरफ देखने जाए तो शाइन हो गई, सुपर स्प्लेंडर हो गई, ग्लैमर हो गई, SP 125 हो गई, वो सभी लुक के मामले में सेम टू सेम ही आ जाती है। यानी कि हर एक सेगमेंट में 2 या 3 ऐसी बाइक हो जाती है, जैसे कि यहाँ पे 110 में लीवो और पैशन प्रो, जो कि आपको काफी ज्यादा शानदार और स्पोर्टी लुक प्रोवाइड कर देती है। और अगर हम 125 cc में बात करें तो वहां पे ग्लैमर और SP 125 जो कि आपको एक स्पोर्टी लुक प्रोवाइड करके देती है। यानी कि लुक के मामले में दोनों ही सेगमेंट के पास ऐसे तगड़े दावेदार अवेलेबल है। लेकिन यहाँ पे हम SP 125 को थोड़ी देर के लिए इस लिस्ट से हटा देते हैं, क्योंकि वो कभी कभार बजट के मामले में 1 लाख से आउट हो जाती है, कहीं कहीं स्टेट्स में उसकी प्राइस बहुत ज्यादा हायर है, इसीलिए हम थोड़ी देर पे SP 125 को साइड में रख देते हैं। तो अगर हम बात करें तो अगर आप एक ऐसी बाइक फाइंड आउट कर रहे हैं जहां पे आपको एक स्पोर्टी लुक मिल जाए, साथ ही साथ एक पावरफुल इंजन प्रोवाइड कर दिया जाए, तो आपके लिए 125 cc segment ज्यादा बेटर है, क्योंकि वहां पे हर एक बाइक में आपको एक बड़ा इंजन मिलता है और जितना बड़ा इंजन होगा, जितने ज्यादा सीसी का, उतना ही ज्यादा वो आपको पावर और टॉर्क निकाल निकाल के देगा।
और जबकि हम बात करें 110 cc के बारे में तो वहां पे भी आपको पावर अच्छी खासी मिल जाती है। जो भी इंडिया में अभी फिलहाल अवेलेबल है 110 cc की बाइक्स, वहां पे पावर आपको नो डाउट अच्छी मिल जाती है, लेकिन वहां पे आपको पावर के साथ माइलेज भी तो मिल जाती है, जो कि हर एक इंडियन कस्टमर की सबसे पहली नीड हो जाती है। तो लुक्स के मामले में मैंने बता दिया, वो आप देख लीजिए। अब बात कर लेते हैं पावर की तो हो चुकी, अब आ जाते हैं हम राइडिंग क्वालिटी पे। तो वहां पे कोई बहुत बड़ी कहने जैसी कोई चीज नहीं है, दोनों ही सेगमेंट की बाइक में आपको अच्छी राइडिंग क्वालिटी ऑफर कर दी जाती है। लेकिन जो 125 cc segment की बाइक है वहां पे आपको क्या होता है कि उनकी प्राइस थोड़ी हाई प्राइस रहती है इन कंपेयर टू 110 cc bike, इसीलिए वहां पे जो उनका सस्पेंशन सेटअप है वो थोड़ा ज्यादा कहीं ना कहीं सॉफ्टर रहेगा, यानी कि जो उनका सस्पेंशन है वो थोड़ा ज्यादा कहीं ना कहीं आपको अच्छी कंफर्टेबल राइड प्रोवाइड करवा के देगा इन कंपेयर टू 110 cc वाली बाइक्स के मुकाबले। जैसे कि आप सुपर स्प्लेंडर को ही ले लीजिए, एक लो हाइट बाइक है, इसीलिए वहां पे सस्पेंशन सेटअप शानदार वर्क करके देगा और आपको खराब रास्तों पे भी बहुत ही अच्छी राइडिंग वहां पे मिल जाने वाली है। ग्लैमर की अगर बात करें तो शानदार हैंडलिंग है। शाइन की अगर हम बात करें तो दमदार पावरफुल इंजन आपको वहां पे मिल जाता है और SP125 एक शानदार लुक के साथ साथ एक व्हाइट हेडलैम्प प्रोवाइड कर दिया जाता है और बहुत सारे एडवांस फीचर्स के आपको प्रोवाइड कर दिए जाते हैं। जबकि लीवो की बात करें तो आपको वहां पे शानदार इंजन मिलता है और साथ ही साथ एक माइलेज निकाल के देने वाला भी इंजन आपको प्रोवाइड कर दिया जाता है। और पैशन प्रो में वही सेम मामला आपको देखने को मिल जाता है। यानी कि ओवरऑल अगर हम मोटा मोटी तौर पे वीडियो को खत्म करते हुए बोले तो मैं आपको बता दूं, अगर आप सिटी में ही चलाना चाहते हो और आपके लिए माइलेज ज्यादा मैटर नहीं करती तो आप 125 cc के ऊपर जा सकते हैं, आपका बजट अलाउ करे तो, वरना 110 cc की बाइक आपके लिए बेस्ट रहने वाली है, क्योंकि वहां पे आपको अच्छी पावर भी मिल जाती है उनके इंजन वाइज और साथ ही साथ वहां पे उनका मेंटेनेंस भी थोड़ा ज्यादा कम रहेगा 125 cc वाली बाइक के मुकाबले। और साथ ही साथ वहां पे आपको इंडियन कस्टमर की सबसे पहली नीड जो है वो हो जाती है माइलेज, वो भी अच्छी मिल जाती है। बेसिकली 110 cc की बाइक उन लोगों के लिए बनाई गई है जो कि 100 cc purchase नहीं करना चाहते और 125 cc उनके बजट में नहीं है, तो आप 100 cc और 125 cc दोनों का ही कॉम्बो ले लीजिए 110 cc की बाइक, जहां पे आपको इंजन पावर के साथ साथ माइलेज और स्मार्ट लुकिंग और एडवांस फीचर्स भी प्रोवाइड कर दिए जाते हैं। अब आप देख लीजिए, मैं तो आपको बोलता हूं बजट अलाउ करें तो 125 cc, otherwise 110 cc के सेगमेंट में आप अपने तरीके से कोई भी मस्त बाइक फाइंड आउट कर सकते हो, वहां पे भी कोई दिक्कत नहीं रहेगी। और अगर आप कंफ्यूज है किसी दो बाइक्स के बीच में तो आप मुझे कमेंट में भी पूछ सकते हैं और हमारे चैनल पे जाइए, वहां पे मैंने ज्यादातर हर एक बाइक की कंपैरिजन वीडियो बना के दे दी है, आप वहां से वीडियो देख के अपना कंफ्यूजन सॉर्ट आउट कर सकते हैं। तो बस दोस्तों यही थी हमारी आज की वीडियो। I hope कि आपको वीडियो पसंद आया हो तो चैनल लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूले ऐसे ही और इंटरेस्टिंग वीडियोस के लिए। तो thank you friends for watching.